नमस्कार, Rajasthan Samvad में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ में पूनम। देश में गांव बंद' आंदोलन जारी है। आंदोलन के चलते गांव से सब्जियां व दूध आदि की आपूर्ति प्रभावित है, जबकि सब्जियों के दाम में भी इजाफा हो रहा है। वहीं मध्य प्रदेश के कई स्थानों पर सब्जियों की बिक्री पुलिस की मौजूदगी में हो रही है। इतना ही नहीं, पंजाब और हरियाणा में किसानों ने विरोध स्वरूप सड़कों पर अपनी उपज फेंकी, जिससे इन दोनों राज्यों में और शहरों में सब्जियों के दाम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए। केंद्र सरकार की कथित किसान विरोधी नीतियों के खिलाफ किसानों का 10 दिवसीय आंदोलन शुक्रवार को शुरू हुआ था। देश के 22 राज्यों में कई किसान संगठन संयुक्त रूप से प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी उपज के लिए लाभकारी दाम, स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशें लागू करने एवं कृषि ऋण माफ करने की मांग कर रहे हैं। उन्होंने शहरों में सब्जियों, फलों, दूध और अन्य खाद्य पदार्थों की आपूर्ति रोक दी है। व्यापारियों का कहना है कि आपूर्ति में कमी के चलते सब्जियों एवं अन्य खाद्य पदार्थों के भाव बढ़ गए हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि सरकार के खिलाफ प्रदर्शन से किसी उद्देश्य की पूर्ति नहीं होगी। हमने किसानों की हमेशा सुनी है और जो लोग किसानों को गुमराह कर रहे हैं वो उनके सबसे बड़े दुश्मन हैं। हालांकि पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने कृषि संकट के प्रति कथित उदासीनता को लेकर केंद्र की निंदा की। आम किसान यूनियन के प्रमुख केदार सिरोही ने बताया, किसान इस आंदोलन में भरपूर साथ दे रहे हैं। यही कारण है कि शहरों तक गांव का सामान नहीं पहुंच रहा। सरकार आंदोलन को असफल बनाने पर तुली हुई है, लेकिन उनकी कोशिशें कामयाब नहीं हो पा रही। गौरतलब है कि बीते साल 6 जून को आंदोलन कर रहे किसानों पर पुलिस ने मंदसौर में गोलियां बरसाई थी, जिसमें 6 किसानों की जान गई थी और बाद में एक की पुलिस की पिटाई से मौत हो चुकी थी। इस घटना के एक साल पूरा होने पर 6 जून को मंदसौर में श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया जा रहा है। इस मौके पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी भी पहुंच रहे हैं। ऐसी और भी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।